हेलो, स्वागत है नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में देखेंगे आयुष्मान कार्ड को हम मोबाइल ऐप के माध्यम से या अपने फ़ोन से कैसे बनाएंगे और सारी चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे। कार्ड बन जाने के बाद डाउनलोड कैसे करेंगे, यानी Ekyc हो जाने के बाद डाउनलोड का जो प्रोसेस है वो भी इसमें लास्ट में हम दिखाने वाले हैं किस तरह से डाउनलोड करना है। तो चलिए यहाँ पे आपको हम दिखाने का प्रयास करते हैं। और इसमें से जो एक लेटर था मैंने आपको दिखा दिया था, चलिए मैं यहाँ पे दोबारा से दिखा देता हूँ। पिछले वीडियो में मैंने जब बताया था डेस्कटॉप से या कंप्यूटर से कैसे बनाए, वहाँ पर मैंने इसको एक्सप्लेन किया था कि जिनके Ration card में छः या छः से ज़्यादा लोग हैं वो आसानी से अब बनवा सकते हैं। यहाँ पे मेंशन है कि जिनके सदस्य हैं छः या छः से ज़्यादा हैं तो ईजिली से उनका नाम ऐड कर लिया गया, ठीक है। तो अभी इस आज के वीडियो में आप पूरा देखेंगे कि फ़ोन के माध्यम से कैसे बनाएंगे। चलिए ले चलते हैं आपको अपने फ़ोन के ऐप पर, ठीक है। तो जैसे ही अपने फ़ोन पर आ जाएंगे, यहाँ पे प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है। कुछ इस तरह का जब इंटरफेस होता है, लेकिन जैसे मान लीजिए इसको डाउनलोड करना है तो प्ले स्टोर पर जाएंगे और वहाँ पे टाइप करेंगे। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, इस तरह से प्ले स्टोर में जब जाएंगे तो यहाँ पे सर्च करेंगे आयुष्मान ऐप, ठीक है। जैसे ही आयुष्मान ऐप सर्च करेंगे तो इस तरह से एक ऐप है, Ayushman app national health authority करके है, इसको इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपके सामने जो अगर आप ऑपरेटर हैं तो उसको जो क्या करना है कि जो ऑपरेटर की आईडी है उससे लॉगिन करना है। Beneificery हैं तो आप अपना खुद से ही अपना Beneificery होंगे तो Ekyc के माध्यम से बना पाएंगे, नहीं तो नहीं बना पाएंगे। अब यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है, ऑपरेटर है, ऑपरेटर पे उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करना है। जैसे ही वेरीफाई क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे, ओटीपी बेस या आप आधार ओटीपी बेस, कैसे आप यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना चाहते हैं आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस जैसे ही आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। आपके उसमें मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालेंगे, ओटीपी डालने के बाद कैप्चा फिल करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक कर देंगे तो अब आपके सामने देखिए आपका जो डैशबोर्ड इंटरफेस इस तरह खुल गया है। अब यहाँ पे पहले आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि जिस भी स्टेट से बिलोंग करता हो कैंडिडेट लाभार्थी। उसके बाद यहाँ पे स्कीम PMJAY select कर लेना है, जैसे कि दो हैं तो यहाँ पे मैं PMJAY select कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे नीचे जो है कि आप कौन से यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहते हैं कि मतलब फैमिली आईडी, आधार आईडी, नेम, तो यहाँ पे सिंपली मैं आधार नंबर वाला जो है उसको सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, क्योंकि सबका आधार कार्ड नंबर से पता चल जाता है कि यहाँ पे नाम है कि नहीं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट है उसको सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ पे जो लाभार्थी उसका आधार कार्ड नंबर फिल कर देना है और सर्च वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही सर्च करेंगे तो उसके सामने आपके पास देखिए कुछ इस तरह से डिटेल यहाँ पे खुल जाएंगी, आपके देख स्क्रॉल करके देख सकते हैं यहाँ पे फैमिली आईडी में नंबर और यहाँ पे इस तरह से देख पाएंगे। जिसका डाउनलोड मतलब बन चुका है तो अप्रूव्ड लिखा है, जिसका येलो कलर से लिखा है आइडेंटिफाइड करने के लिए लिखा है। अभी मैं एक का यहाँ पे करने वाला हूँ, बनाने वाला हूँ, नीचे सेकंड वाला है उसका आइडेंटिफाइड पर क्लिक करके बनाने वाला हूँ। तो सारी चीज़ें यहाँ पे मैं दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं उस पर क्लिक करती हूँ आइडेंटिफाइड में। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से उसका स्टेटस दिख जाएगा, फैमिली आईडी वगैरह और नेम, नंबर नेम। अब यहाँ पे देखिए उसके तीन चार ऑप्शन है जिससे कि आप Ekyc कर सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे देखिए आधार ओटीपी के माध्यम से कर सकते हैं, फिंगर के माध्यम से कर सकते हैं, फेस ऑथेंटिकेट कर सकते हैं या आयरिस स्कैन के साथ कर सकते हैं। सिंपली दो ऑप्शन ज़्यादा होते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे जो आधार ओटीपी वाला है मैं उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद जो कंसेंट है उसको अलाउ कर देता हूँ और जो उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, जो उनका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा तो वो ओटीपी उनसे ले लेना। आप फिंगरप्रिंट को लगा के यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं सिंपली उनका जो ओटीपी गया है उसको मोबाइल नंबर पर उसको यहाँ पे डाल के जैसे सबमिट करूँगा आगे तो कुछ इस तरह से बेनिफिशरी की फोटोग्राफ वगैरह यहाँ पे खुल जाएगी और डिटेल भी देखने को मिल जाएगी। जस्ट बगल में इमेज वाला ऑप्शन होता है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और इमेज अपने फ़ोन से कैप्चर करेंगे। जैसे कैप्चर करेंगे तो यहाँ पे फोटो उसकी अपलोड हो जाएगी, ठीक है। एक सेकेंड फोटो वहाँ पे अपलोड करनी एक पहले से होगी। नीचे स्क्रॉल डाउन करके आएंगे, यहाँ पे देखेंगे कुछ दो प्रकार के डेटा, सोर्स डेटा, एक केवाईसी डेटा। इनको दोनों को मैच करके यहाँ पे जैसे 55% है तो इसको 55 से 100% करना है, ठीक है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, do you have mobile number, अगर आप यस करना चाहते हो तो यस कर दें, नो करना चाहते हो तो नो करके छोड़ दें। यहाँ पे अगर यस करेंगे तो वेरीफाई करना पड़ेगा। अब इनका रिलेशन क्या है, जैसे Ration card में महिला मुखिया होती है तो ये उनके हस्बैंड है, तो यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। हस्बैंड यानी कि जो मुखिया वाइफ है उसके ये हस्बैंड है, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आगे क्लिक करेंगे। चलिए रिलेशन मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यानी कुछ बेसिक से डिटेल्स हैं जो उनको फिल करना है जो लाभार्थी के, ठीक है। आधार कार्ड से आप यहाँ सिंपली देख करके डिटेल फिल कर देंगे। डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पे जो पिन कोड होता है उसको मेंशन कर देंगे। चलिए मैंने पिन कोड यहाँ पे डाल दिया है। बाय डिफ़ॉल्ट स्टेट सेलेक्ट रहेगा और यहाँ पे रूरल और अर्बन, जैसे कि रूरल एरिया से तो मैं रूरल सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट यानी कि जो तहसील होती है उसको सेलेक्ट कर लेना है जो लाभार्थी के सब डिस्ट्रिक्ट हो। आफ्टर देन यहाँ पे जो विलेज होता है, जो लाभार्थी का विलेज विलेज है, आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए मैंने सारी चीज़ें सेलेक्ट कर दी। नेक्स्ट अब यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखा Ekyc is completed, Ayushman card is ready download, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे हो चुका है। ओके पर मैं क्लिक कर देता हूँ, यानी मेरा यहाँ पे जो केवाईसी है इनका हो चुका है। अब यहाँ पे लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि देखिए मैं ओके पर क्लिक करूँ या डाउनलोड कार्ड पर क्लिक करूँ। कुछ लोग ओके पर क्लिक कर देते हैं, फिर जब लॉगिन करते हैं डाउनलोड करने के लिए सेम उसी तरह से दिखाता है आइडेंटिफाइड करने के लिए, लेकिन वो डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं। अभी मैं यहाँ पर डाउनलोड करके दिखाता हूँ। अभी तो मैंने दिखाया कि ओटीपी के माध्यम से केवाईसी करके इनका डाउन कार्ड बन चुका है। चलिए मैं बैक आता हूँ, यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे मैंने फिर से यहाँ पे देखना देखा है कि अभी इनका क्या हुआ कि आइडेंटिफाइड ही दिखा रहा है, अभी यहाँ पे अप्रूव्ड करने के लिए ग्रीन नहीं हुआ है, यानी अभी कार्ड हम डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं इसका। तो इसमें एक डाउट ये है कि अभी आप इसको छोड़ दीजिए, चार छः घंटे बाद इसको देखिए लॉगिन करके या एक दिन बाद देखिए तो ये ऑटोमेटिक जहाँ पे अभी येलो था वहाँ पे हो जाएगा। चलिए मैंने फिर से यहाँ पे लॉगिन किया, कुछ देर मतलब यहाँ पे मैं दिखाई दे रहा हूँ किस तरह से मैंने डाउनलोड किया। डाउनलोड करने का प्रोसेस, लॉगिन करने के बाद फिर सेम प्रोसेस के साथ स्टेट सेलेक्ट किया, स्कीम सेलेक्ट किया, बाई सर्च से मैं आधार कार्ड से ही सर्च करूंगा क्योंकि मैंने आधार कार्ड से ही बनाया था। आधार कार्ड नंबर डाल के यहाँ पे हमने सब कुछ डाल दिया, डिस्ट्रिक्ट वगैरह जो भी है चूज करने के बाद अब नीचे यहाँ पे मैं सबमिट करता हूँ। यहाँ पे मैं डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है।
डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आधार नंबर और सर्च पर क्लिक किया। सर्च पर क्लिक करने के बाद अब देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से अभी डिटेल में नीचे स्क्रॉल करके आता हूँ। देखिए देखिए आप दिख रहा होगा कि यहाँ पे ग्रीन हो गया। मैंने इसका दूसरे दिन ओपन किया जैसे ही, तो यहाँ पे जो मैंने बनाया था वो पहले नंबर पे आ गया है, अप्रूव्ड लिखा है। अब यहाँ पे सिंपली इनका बन चुका है, ठीक है। आप कुछ दिन बाद ट्राई करें, मतलब एक दिन बाद ट्राई करें तो आसानी से दिखेगा, तुरंत कभी कभी नहीं दिखता, कभी कभी दिख भी जाता है। अब डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहीं पर अप्रूव पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऊपर जैसे देखते हैं, जैसे लिखा ऐड फैमिली मेंबर, जैसे कि ये रिक्वेस्ट हट जाए, ठीक है। अब यहाँ पे डाउनलोड कार्ड वाला आपको सिलेक्ट कर लेना ऊपर। उसके बाद यहाँ पे फैमिली आईडी जो होती है ऑटोमेटिक वो आ जाएगी। अब यहाँ पे जिसका भी अप्रूव्ड है तो आप उसको चेक बॉक्स में टिक कर देंगे जिसका डाउनलोड करना है। जैसे मैंने इसका चेक कर दिया, उसके नीचे उसका कार्ड टाइप यहाँ पे कुछ इस तरह से बन करके आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए स्क्रॉल करेंगे उसकी डिटेल खुल जाएंगे। अब कार्ड डाउनलोड करने के लिए भी आपको Ekyc करनी पड़ेगी, वो आप कैसे भी कर सकते हैं, चार ऑप्शन है। चलिए मैंने ओ टी पी बेस ही किया था तो मैं यहाँ पे ओ टी पी बेस ही इनका Ekyc कर लेता हूँ और उसके बाद डाउनलोड करता हूँ। आप किसी भी तरह से इनका फेस ऑथेंटिकेशन करके यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कॉन्सेंट देंगे और मैंने आधार सेलेक्ट किया था, ओ टी पी बेस यस करेंगे। अब ऑटोमेटिक यहाँ पे एक मोबाइल नंबर पे ओ टी पी चला जाएगा जो आधार से रजिस्टर्ड होगा। आपको सिंपली उस जो ओ टी पी गया है उसको यहाँ पे फिल कर देना है। अगर आप फेस ऑथेंटिकेशन करते हैं उससे भी हो जाएगा। ओ टी पी डालने के बाद अब यहाँ पे जो सबमिट वाला प्रोसेस हमने सबमिट कर दिया है। अब थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। जैसे वेट करेंगे यहाँ पे लिखा authenticated by Shiv Baran of the downloading card, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लाभार्थी था उसका हो चुका है। अब नीचे स्क्रॉल करके देखेंगे तो यहाँ पे कार्ड व्यू पे आप देख सकते हैं इस तरह से कार्ड बन के आता है। ऊपर कार्ड बने होंगे दोनों बैक और फ्रंट का। अब यहाँ पे नीचे का ऑप्शन है डाउनलोड का, तो सिंपली आप प्रिंट भी कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए ये मैसेज आ चुका है, आयुष्मान कार्ड डाउनलोड सक्सेसफुली। इस वीडियो में मैंने दोनों चीज़ बता दी कि Ekyc कैसे करनी है मोबाइल ऐप के माध्यम से और कार्ड को भी कैसे डाउनलोड करना है, सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने इजीली बता दिया। अब ओके पर क्लिक करके आप इसको प्रिंट कर सकते हैं, कुछ इस तरह से कार्ड दिखेगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से डाउनलोड करना मोबाइल के ऐप से। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।